नमस्कार, मैं हूं RanjitKumar. lok sabha चुनाव के पहले दौर की वोटिंग खत्म हो चुकी है। बीस राज्यों की इक्यानवे सीटों के लिए आज वोट डाले गए। ताजा आंकड़ों के मुताबिक यूपी में शाम पांच बजे तक करीब साठ फीसदी मतदान हुआ है, जबकि पश्चिमी पश्चिम बंगाल में अस्सी फीसदी से ज्यादा मतदान की खबर है। आंकड़ों से परे आज के चुनाव के दौरान तीन बयान भी चर्चा में रहे। सोनिया गांधी ने रायबरेली में पूजा हवन के बाद एक रोड शो किया और इस दौरान उन्होंने बयान दिया कि बीजेपी को दो हज़ार चार याद रखना चाहिए। दो हज़ार चार में वाजपेयी जी भी अजेय दिखते थे, लेकिन जीत कांग्रेस की हुई थी। मोदी भी अजेय नहीं हैं। दूसरा बयान bsp के सतीश चंद्र मिश्रा का है, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया है कि पुलिस की मिलीभगत से दलित वोटरों को बूथ तक पहुंचने से रोका जा रहा है और रोका गया है। bsp ने चुनाव आयोग से इसकी शिकायत लिखित शिकायत भी की है। और तीसरा बयान है मुजफ्फरनगर से बीजेपी के उम्मीदवार संजीव बालियान का। बालियान का आरोप है कि बुरके की आड़ में फर्जी मतदान हो रहा है और बुरके में आई महिलाओं की ठीक से जांच नहीं हो रही है। पहले दौर की वोटिंग के दौरान आए तीनों बयान एक तरीके से एक पैमाना हो सकता है, समझने की कोशिश की जा सकती है इनके जरिए कि पहले दौर में हवा का रुख किस तरफ है। हम बयानों पर बहस शुरू करें उससे पहले आंकड़ों पर भी एक और नजर डाल लेते हैं। सहारनपुर में शाम पांच बजे तक, अभी हम आपको एक बात बार फिर से बता दें कि ये शाम पांच बजे तक के आंकड़े हैं, प्रोविजनल डेटा ही इसको आप कहेंगे, क्योंकि अभी चुनाव आयोग की तरफ से आधिकारिक तौर पर कोई बयान नहीं जारी किया गया है और उसमें ये आंकड़े और बढ़ सकते हैं। लेकिन शाम पांच बजे तक जो अभी अपडेट है उसके मुताबिक सहारनपुर में तिरसठ दशमलव सात छह यानी कि करीब करीब चौसठ फीसदी वोटिंग हुई है। दा जेवर में ये हालांकि छोड़ दिए, जेवर तो छोटी छोटी विधानसभा की सीटें हैं। बागपत में पांच बजे तक साठ फीसदी, गौतम बुद्ध नगर में अट्ठावन फीसदी और शामली में पांच बजे तक साठ फीसदी, कैराना में भी साठ फीसदी और मेरठ में करीब उनसठ दशमलव चार फीसदी वोट पड़े थे। बिजनौर में साठ दशमलव छह फीसदी के आसपास और शाम पांच बजे तक गाजियाबाद में पचपन फीसदी के आसपास वोटिंग हुई थी। ये पांच बजे तक के जो आंकड़े हैं इसमें भी बदलाव मुमकिन है जब चुनाव आयोग पीसी कर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा आपसे थोड़ी देर बाद, उसके बाद फाइनल आंकड़े आपके पास आ जाएंगे। तो ये उत्तर प्रदेश की, की वो सीटें हैं जहां पर कि पिछली बार जब चुनाव हुए थे दो हज़ार चौदह में तो वोटिंग परसेंटेज, वोटर टर्नआउट बहुत काफी बहुत अच्छा था और साठ फीसदी से ऊपर ही रहा था। सहारनपुर और मुजफ्फरनगर जैसे इलाकों में तो ये सतहत्तर और चौहत्तर फीसदी तक था। इस बार ये वोटिंग टर्नआउट कितना जाता है ये देखना होगा और इन आंकड़ों के आंकड़ों के आईने में हम बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि अगर वोटिंग परसेंटेज बढ़ती है घटती है तो उसका क्या उसके क्या मतलब है, उसको भी समझा जा सकता है। चुनाव आयोग इस समय एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, एक बार सीधे चलते हैं, क्या सूचना है जरा एक बार देखें।
Total कल तो मैंने आपको बता भी दिया था पुरुष मतदाताओं की संख्या और महिला मतदाताओं की संख्या, दोबारा आपकी जानकारी के लिए बता दूं, eighty three lakh twenty seven thousand four sixty nine पुरुष मतदाता है और sixty nine lakh thirty nine thousand seven sixty one महिला मतदाता है और थर्ड जेंडर के एट ट्वेंटी सिक्स है। टोटल मतदान केंद्रों की संख्या six thousand five seventy five है। कुल polling stations six thousand sixteen thousand six six thirty five. कल अब मैंने जो बैलेट यूनिट और जितना हम लोगों ने रिजर्व में भी रखे गए तो उनको भी शामिल करते हुए बोला था। वैसे हर एक जगह।
Of election will be issued on April sixteenth. The last and seventh phase, phase will be notified on April twenty-second. Uh, all notification for all phases in the four states with simultaneous assembly elections have been issued. The first phase of the election spanned ninety-one parliamentary constituencies.
तो उत्तर प्रदेश और दिल्ली दोनों जगह चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। हालांकि उसमें आगे के चुनावों को लेकर किस तरह की तैयारी की जा रही है और क्या तैयारी है चुनाव आयोग की तरफ से, उसके बारे में जानकारी दी जा रही थी। आंकड़ों के बारे में जो चुनाव जो पहले दौर का मतदान हुआ है उससे रिलेटेड जो आंकड़े आएंगे वो हम आपको बताएंगे। लेकिन अभी आपको वो बयान सुनवा देते हैं जो आज चर्चा में रहे। वो तीन बयान सोनिया गांधी, संजीव बालियान और सतीश चंद्र मिश्रा के। जरा सुनिए पहले।
मैं एक बूथ पर गया तो मैंने देखा एक तो बहुत अच्छी तरह से चेहरे चेक नहीं किए जा रहे हैं। अगर बुरके में कोई आता है तो चार बार आए, पांच बार आए, आप चेहरा चेक कैसे करें? चेहरा चेक करके मेरा वोट कैसे डलवा सकते हैं? महिला कांस्टेबल बिल्कुल नहीं थी। पच्चीस बूथ, छब्बीस बूथ है गांव में, सुसडू गांव में, एक भी महिला कांस्टेबल की ड्यूटी नहीं। महिला कांस्टेबल किस काम के लिए है अगर वहां नहीं लगाएंगे? अगर महिलाओं की इतनी लंबी लाइन है, अंदर कुछ पोलिंग पार्टी में महिला ही नहीं थी तो पुरुष चेक करेंगे? इस देश में ऐसा नहीं हो सकता कि चेहरे के बिना आप वोट डालने दें। पुरुष पीठासीन अधिकारी कहते हैं कि हमारे पास महिला कर्मचारी नहीं है इसलिए हम चेहरा कैसे देखें। अरे भाई, ये हिंदुस्तान है, लोकतांत्रिक देश है, चेहरा देखे बिना वोट नहीं दे सकते।
आज उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हुए हैं उसमें बहुत बुरी तरीके से, पूरी तरीके से पुलिस ने और वहाँ के प्रशासन ने जो दलित वर्ग के लोग थे उनको उन्होंने वोट डालने से रोका और इसकी शिकायत हम लोगों ने इलेक्शन कमीशन में की है और इसके पीछे पुलिस जो हायर अप्स हैं, हायर अथॉरिटीज़ हैं, उनका हाथ है, उनके डायरेक्शन में ये काम हुआ है। इस बात की कंप्लेंट हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी की है और यू पी के इलेक्शन कमीशन को भी की है और उनसे रिक्वेस्ट की है कि इसमें इमीडिएट एक्शन होना चाहिए कि जब ये पहले फेज़ में जिस तरीके से वोट डालने नहीं दिया जा रहा है, ये बहुत ही बड़ी धांधली है और ये सोच समझ करके ख़ास तौर से दलित समाज के लोगों को, बैकवर्ड समाज के लोगों को, जो लोग वोट डालना चाहते थे उनको वोट डालने से रोका जा रहा है।
तो सोनिया गांधी कह रही थी कि दो हज़ार चार मत भूलिए, वाजपेयी जी भी अजेय दिख रहे थे लेकिन हम जीते। क्या मायने हैं इसके? इतना कॉन्फिडेंस सोनिया गांधी का जो दिख रहा है वो उसकी वजह क्या है? क्या इस चुनाव में जो पहले दौर का मतदान हुआ है उससे ऐसे क्या संकेत मिल रहे हैं? क्या ऐसे कुछ संकेत हैं जिससे कि कांग्रेस के भीतर जो ये उत्साह या ये हौसला दिख रहा है उसके पीछे कोई मैसेज इस चुनाव से निकल रहा है क्या, इस पहले दौर के मतदान से निकल रहा है क्या? इस पर भी चर्चा करेंगे। और भी बहुत सारे सवाल हैं जो आज जो विवाद पूरे दिन उठते रहे हैं उसको लेकर हम चर्चा करेंगे। उससे पहले आपका परिचय करा दें, हमारे साथ जो स्टूडियो में मेहमान हैं चंद्रमोहन चौबे हैं हमारे साथ बीजेपी से, प्रियंका गुप्ता कांग्रेस की तरफ से हैं, कपिल श्रीवास्तव हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से और अभिषेक चौहान हैं आर एल डी से, विजय उपाध्याय और दयानंद पांडे वरिष्ठ पत्रकार हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। चंद्रमोहन चौबे, सोनिया गांधी कह रही हैं कि मोदी अजेय नहीं हैं, जैसे दो हज़ार चार में अटल जी भी अजेय दिखते थे, ऐसा लगता नहीं था कि उनको कोई इतनी आसानी से हरा सकता है, लेकिन कांग्रेस की जीत हुई थी और बीजेपी को ये बात नहीं भूलनी चाहिए।
जी, दो हज़ार चार की परिस्थितियां और दो हज़ार उन्नीस की परिस्थितियों में बहुत अंतर हो गया।
हम्म
दो हज़ार चार में यह हम लोग मानते हैं, पार्टी भी मानती है कि उस समय अब हमने सरकार के जो भी कार्य थे उसको हम सुचारू रूप से सही ढंग से हम लोग जनता के बीच जो मैसेज देना चाहिए था उस समय उसमें कहीं ना कहीं कमी रह गई थी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन इस बार कार्यकर्ता से लेकर और आ, सरकार से लेकर मंत्री, विधायक, सांसद से लेकर सभी लोग जो है गांव में गए हैं, प्रवास किए हैं।
अच्छा। हम्म
उन्होंने जो भी सरकार की योजनाएं हैं, चाहे वो उज्ज्वला हो, चाहे जो है वो शौचालय हो, चाहे वो आवास का हो, चाहे वो जो है जनधन खातों वाली बात हो, डी बी टी के माध्यम से डायरेक्ट उनके खातों में जाने वाली हो, या फिर एक सशक्त सरकार किस प्रकार से निर्णय लेती है।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म हम्म
अगर एक मजबूत सरकार होगी, एक सशक्त सरकार होगी तो किस प्रकार जो है देश की सुरक्षा और देश की अर्थव्यवस्था मजबूत हो सकती है, महंगाई दर कम हो सकती है, जी डी पी कैसे बढ़ सकती है।
हम्म हम्म हम्म
इस बार वो सब दिखा है। और जनता जब इस बार वोट डालने जाएगी या गई है इस बार प्रथम चरण में भी, तो वो उन चीज़ों को देखेगी।
हम्म
जैसे मान लीजिए इस बार हमारे पश्चिम क्षेत्र में जो चुनाव हुए हैं तो इसमें दो तरह से जनता देखेगी, एक केंद्र की सरकार की योजनाओं को देखेगी और एक प्रदेश सरकार के द्वारा किए गए कार्यों का आकलन करेगी।
अच्छा। हम्म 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 लेकिन लोग कह रहे हैं कि भाई ये उसी संदर्भ में बात मैं कह रहा हूं कि उस समय भी इंडिया शाइनिंग का जो नारा था वो बहुत बहुत लुभावना था और हमें याद है अच्छी तरह से कि ये टीवी और अखबार में किस तरह के बहुत ही आकर्षक इश्तेहार बनाए गए थे उसके लिए, इंडिया शाइनिंग के। बावजूद इसके जब नतीजे आए तो चौंकाने वाले थे।
नहीं जी, वो चीज़ हम लोग खुद ही मान रहे हैं और हमारे बड़े नेता भी इस चीज़ को कि उस समय की परिस्थितियां कुछ जो है हो सकता हो कि अति आत्मविश्वास वाला, लेकिन इस बार नहीं नहीं आत्मविश्वास वाली बात ये हम ये हमने नहीं कहा।
हम्म। अच्छा, इस बार वो आत्मविश्वास नहीं है, सतर्कता, सतर्क हैं, सतर्क हैं। हाँ। हम्म।
हमने ये कहा कि इस बार हम लोग जो है जन जन तक पहुंचन पहुंचने का काम किया है, सरकार की योजनाओं को पहुंचाने का काम किया है, जो उसमें खामियां रही हैं उसमें सुधारने का काम किया है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
त्वरित जहां शिकायत आई कि यहां पर ऐसे हो रहा है, तुरंत उसका जो है उस उसको सुधारने का प्रयास किया गया।
तो उसी सतर्कता उसी सतर्कता का हिस्सा था कि संजीव बालियान कह रहे हैं कि जो बुरके वाली महिलाएं हैं उनकी जांच नहीं हो रही है और उसके उसके आड़ में फर्जी मतदान हो रहा है।
जी देखिए, हमारे देश में
उस ये सतर्कता है या हताशा है, कैसे इसको देखेंगे?
जी नहीं नहीं इसको भी स, इसको भी सतर्कता ही कहेंगे।
डर है।
क्यों कहेंगे?
हम्म।
देखिए, इसलिए कि हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश में जो है किस तरह से फर्जी वोट पड़ते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
जी बिल, बिल्कुल, जब महिला जो कांस्टेबल होना चाहिए, महिला पुलिस होना चाहिए, तो वहां पर क्यों नहीं थी? इसकी उन्होंने शिकायत की। इन्होंने कुछ और नहीं कहा, इन्होंने कहा कि वहां पे महिला कांस्टेबल होना चाहिए, महिला सिपाही होती अगर तो वो जो बुर्का हटाकर देखती, क्योंकि ये शिकायत अभी पहली बार नहीं आई है, ये हमेशा होता आया है कि महिलाएं या या तो आंचल, ये नहीं कि बुर्का ही, महिलाएं जो है जो जो है पल्लू अपना नीचे करके आ जाती हैं या फिर बुर्का, अब इसको पल्लू भी कह सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब मान लीजिए बुर्का वाला ये बात सिर्फ ज़्यादा इसको हाईलाइट कर दिया गया, लेकिन पहले भी ऐसे हो शिकायतें मिलती रही हैं।
अच्छा।
तो उन्होंने यही बात कहा कि यहाँ पर जब सब कुछ था, ऐसा तो है नहीं कि महिला पुलिस थी नहीं, उनको लगाना चाहिए था।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, ठीक है। अभिषेक चौहान आर एल डी से हैं। सीधी लड़ाई है मुजफ्फरनगर में संजीव बालियान की अजीत सिंह से, बड़े चौधरी से।
सर
अभिषेक।
वो तो चैलेंज कर रहे हैं, आपके बगल में बीजेपी के प्रवक्ता साथी कह रहे हैं कि इस देश में फर्जी मतदान होता है, चुनाव आयोग है इस देश में, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट है।
हम्म।
अब इन्होंने कह दिया कि चुनाव इस देश में फर्जी मतदान होता है, मैं तो कह रहा हूँ इस देश में फर्जी मतदान नहीं होता।
हम्म। अच्छा।
हाँ, लेकिन अब ये इनको पता होगा कि कहाँ होता है, मैंने मेरे संज्ञान में नहीं है।
हम्म।
आम जनता जानती है।
फिलहाल फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आज का चुनाव है, जिस तरह से रिकॉर्ड वोटिंग हुई है, ये साफ हो गया है कि इश्यूज पे, बेसिक इश्यूज पे, खास तौर पे किसान के, नौजवान के इश्यूज पे वोटिंग हुई है।
हम्म। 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 अच्छा।
जो कराने की कोशिश की जा रही थी, ये आज तो संजीव बालियान ने जो किया है वो तो हताशा थी ही कि किसी तरह से मैं मेरी जमानत बच जाए।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
अदरवाइज प्रधानमंत्री सहारनपुर में कहते हैं पलायन, मुख्यमंत्री कहते हैं कि अली बजरंग बली।
हम्म। हम्म।
चुनाव कम्युनल कराना चाह ही रहे थे।
हम्म।
चुनाव इश्यूज पे देखिए, गन्ना पश्चिमी उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था है।
हम्म।
गन्ने का जब पेमेंट होता है तब मजदूर को मजदूरी मिलती है, मिस्त्री को काम मिलता है।
हम्म।
और जो वहां के किसानों के बच्चे, चाहे जाट समाज के हों, चाहे गुज्जर समाज के हों, चाहे सैनी समाज के हों, चाहे त्यागी समाज के हों, राजपूत समाज के हों, इनकी सबसे बड़ी जो जरूरत होती है, ये चाहते हैं फौज में जाना।
हम्म। हम्म। हम्म
आप अगर देश का आंकड़ा निकालेंगे तो आपको तीस परसेंट बच्चे पश्चिमी उत्तर प्रदेश या हरियाणा बेल्ट से मिलेंगे।
हम्म
पचपन हजार पद केंद्रीय सुरक्षा बलों में अभी भी खाली पड़े हैं। ये किरण रिजिजू ने बयान दिया था जब उनसे एक संसद सांसद सदस्य ने पूछा था कि आप स्वीकृत पदों में से नौ लाख समथिंग स्वीकृत पद थे, वो खाली पड़े रह गए केंद्रीय सुरक्षा बलों में।
हम्म हम्म हम्म
तो ना किसान खुश है ना जवान खुश है। तो बेसिक मुद्दों पर चुनाव हुआ, और जब बेसिक मुद्दों पर चुनाव हुआ तो चुनाव कम्युनल कराने की कोशिश की गई, नहीं हो पाई।
अच्छा।
तो बट ऑब्वियस सी बात है, दिख रहा है कि कुर्सी गई।
अच्छा। हम्म तो बड़े तो वहां हालांकि ये कह रहे हैं कि भाई जो जाट वोट है, जो कि वहां एक तरीके से बहुत डिसिसिव वोट माना जाता है, निर्णायक वोट है, तो वो बट गया है और जो बड़े चौधरी हैं तो जाट वोटों पर एक अधिकार उनका नहीं रहा मुजफ्फरनगर में।
जी हाँ जी जी। मैं जो आपको बताऊं सर, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में छत्तीस जातियां हैं, सिर्फ जाट नहीं है।
हम्म हम्म
जाट समाज तो है, जैसे गुज्जर समाज है, जाट समाज है, छत्तीस जातियां हैं। वो किसान कमेरा वर्ग से आती हैं। वो जिसको वोट करता है वो एक निर्णय लेकर वोट करता है।
हम्म हम्म
गांव के गांव वोट करते हैं जी, गांव के गांव वोट करते हैं।
अच्छा। हम्म
जो लोग बस्ता लगाते हैं, आप अगर उनसे जानकारी लेंगे अपने पत्रकार और वहां पर मौजूद जो पत्रकार हैं उनके माध्यम से, तो आपको मेरी बात सही लगेगी।
हम्म
वो पूरे गांव के गांव वोट करते हैं, खाप के खाप वोट करते हैं।
हम्म तो कह रहे हैं कि खाप जाटों के भी खाप बट गए थे, बालियान खाप जो है वो आ, sanjeev baliyan के साथ है कुछ।
उनका वोट ऐसे नहीं रहता है कि इस बार ऐसा नहीं हुआ। जो खा इस बार ऐसा नहीं हुआ।
अच्छा।
जो बालियान खाप के मुखिया थे, जो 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 बालियान जो बालियान खाप के मुखिया थे, टिकैत साहब के छोटे छोटे बेटे, वो उन्होंने आर एल डी को समर्थन दिया था।
और मलिक और हाँ तेवतिया खाप जो है वो अलग लोगों के अजीत अजीत सिंह के साथ है। हाँ। हम्म हम्म
और जो गांव था वहां से उनका बेटा बहुत अच्छे रोड शो में हमारे साथ थे।
हम्म
तो मैं आपको बता सकता हूं कि हमारा जाति का चुनाव नहीं, जमात का चुनाव था। वो जमात जिनको इन दो हज़ार चौदह से उन्नीस तक में ठगा गया।
हम्म
देखिए दो हज़ार चार में इंडिया शाइनिंग का नारा दिया था, पता चला था कि काम नहीं किया, जमीन पे खरपच्चे उड़ गए थे।
हम्म ठीक है। हाँ। हम्म हम्म
दो हज़ार उन्नीस में सिर्फ एडवर्टाइजमेंट ही किया।
हम्म
भाई मैं कहता हूं make in India, startup India, इनके कई आंकड़े हैं। नए संकल्प पत्र का हम क्या करेंगे?
हम्म हम्म
पुराने संकल्प पत्र के क्या दस वायदे पूरे किए गए?
हम्म
इन मुद्दों पर भी तो चुनाव हो जाए।
ठीक बात है। विजय उपाध्याय, तो ये मुद्दों पे चुनाव हो रहा है इस बार, आपको क्या लग रहा है जिस तरह की वो से वोटिंग है? हालांकि ये वो इलाके हैं जहां पर कि पिछली बार बहुत टर्नआउट बहुत अच्छा था, बहुत अच्छी वोट वोट परसेंट बहुत अच्छा था। इस बार अभी आखिरी आंकड़े, जो फाइनल आंकड़े आएंगे, जो फाइनल डेटा आएगा, उसमें पता लगेगा कि इस बार वोटिंग किस तरीके से हुई है, क्या पैटर्न रहा है उसका। लेकिन अभी तक जिस तरीके से पांच बजे तक के आंकड़े आए हैं वो भी ये इशारा तो कर ही रहे हैं कि लोग निकले हैं बड़ी तादाद में और जाकर के उन्होंने वोटिंग की है।
क्या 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 हाँ
नहीं, वो वोट परसेंटेज जो अभी अभी सात बजे इन्होंने अभी जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बताए हैं, उसके हिसाब से तो मुझे जो लग रहा है कि पिछले दो हज़ार चौदह के चुनाव से वोट परसेंटेज घटा है।
ना हाँ कम हुआ है थोड़ा।
<clears throat> अब कम होना मतलब क्या, ज़्यादा होने पर तो एंटी इनकम्बेंसी माना जाता है कि सरकार के खिलाफ गया, लेकिन कम होना क्या हुआ, कम होने पर तो बाई इलेक्शन हार गई थी बीजेपी तीनों, तो ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड केस हो गया है।
हम्म हाँ, हाँ
लेकिन जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश का पूरा आ,
हाँ मतलब नहीं, उसको क्या हम ऐसे भी देखें कि जब मतलब चूंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के संदर्भ में बात बहुत महत्वपूर्ण हो सकती है कि जब पोलराइजेशन ज्यादा होता है तो वोटिंग टर्नआउट ज्यादा होता है और पोलराइजेशन कम होगा तो टर्नआउट कम होगा, क्या ऐसे भी देख सकते हैं क्या?
हाँ बिल्कुल देख सकते हैं, लेकिन इसमें अभी जो बूथ हैं वहां तो पता है ना कि कौन सा बूथ किस कम्युनिटी का है, तो बूथों से पता लग जाएगा, देर रात तक चीजें सामने आ जाएगी कि किन किन बूथों पे कितना, क्योंकि इनके इलेक्शन एजेंट हो, मौजूद होते हैं, उनको भी पता होता है कितना परसेंट वोट पड़ा है, तो एक तरीके से आंकड़े मिल सकते हैं, देर देर रात तक या कल सुबह तक मिल ही जाएंगे कि जो माइनॉरिटी डोमिनेटेड बूथ है जिन पे बालियान ने अपनी चिंता जताई कि वहां पे महिलाएं बुरके में जा रही हैं, ऐसे करीब पच्चीस तीस पोलिंग स्टेशन है जहां पे तो बताते हैं कि कई पोलिंग स्टेशन पे बीजेपी को कोई कार्यकर्ता नहीं मिलता है।
अच्छा, हाँ, हाँ, ठीक बात है, हाँ, हाँ, हम्म हम्म
तो जहां डोमिनेंस ज्यादा है वहां का खेल अलग है।
हम्म
लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है, जो मुद्दे की बात कर रहे हैं, क्या जनता मुद्दे पे वोट करती है?
हम्म हम्म
तो अगर मुद्दा है तो भाई अलायंस ने कोई मिनिमम एजेंडा क्यों नहीं पेश किया, क्यों नहीं मिनिमम मुद्दे जनता के सामने रखे कि हमारे तीन दलों के ये हमारे मुद्दे हैं और वो हम इसके इस पे हम जनता के सामने जा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
इ, इ, मुद्दा तो इन्होंने भी नहीं रखा, कहते हैं कि मुद्दा है लेकिन पेश नहीं किया।
हाँ, लेकिन लेकिन ये तो लेकिन लेकिन जो बीजेपी जो नैरेटिव सेट कर रही है उसके खिलाफ बात कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि भाई हम राष्ट्रवाद, फर्जी राष्ट्रवाद पे हम नहीं चुनाव लड़ेंगे, हम किसानों, गरीबों, मजदूरों के के हक की बात करेंगे, है ना, और हम हम रोजगार की बात करेंगे, हम राष्ट्रवाद की बात नहीं करेंगे, राष्ट्र फर्जी करेंगे लेकिन रा, फर्जी राष्ट्रवाद की बात नहीं करेंगे।
लेकिन वो तो ट्रैप है बीजेपी का। हाँ, ये तो सभी कर रहे हैं ना, बीजेपी भी कह रही है रोजगार की बात।
हाँ
हाँ, वो तो जो छोटे बहुत छोटे दल हैं जो किसी से अलायंस नहीं की वो भी इन्हीं मुद्दों पे बात कर रहे हैं, बीजेपी भी कर रही है, गठबंधन के सारे दल कर रहे हैं, कांग्रेस कर रहे हैं, लेकिन आप अपने को कैसे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, कैसे आप जनता के बीच में मुद्दों के साथ जा रहे हैं।
हाँ हम्म हाँ,
तो मुद्दा लेके तो कोई गया नहीं, वहां जाके एक नेता ने जो अपने को सबसे बड़ा नेता जिसके पास सबसे ज्यादा सीटें हैं उत्तर प्रदेश में गठबंधन की, उसकी नेता तो कह रही है कि भाई हमको फला कम्युनिटी का वोट चाहिए, वो जरूर दीजिए हमको।
अच्छा, हाँ, हाँ,
उसके बाद केमिस्ट्री चेंज हो जाती है पश्चिमी उत्तर प्रदेश की।
हम्म
आप देखिए, और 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 जो वहां अति पिछड़े हैं, जो जाटों के साथ वोट नहीं करते, गुर्जर समाज है, सैनी समाज है, शाक्य समाज है, उनका क्या, उनके मन में क्या है, वो उनकी बातें कहाँ कितनी खुल के सामने।
हम्म हम्म हम्म
हम जाटों पे तो बहुत बहस कर रहे हैं, लेकिन उन पे बहस हमने करना चौदह में भी नहीं उचित समझा, सत्रह में भी उचित नहीं समझा, और उन्होंने बड़ा खेल कर दिया।
हम्म हाँ, अच्छा,
तो उसका जो उसका जो फर्क है वो कितना पड़ने वाला है। जाटव समाज में भीम आर्मी भी है वहां, सहारनपुर में वो कांग्रेस के साथ जाती है और वो उसके यूथ में नाराजगी है, बार बार मायावती जी उसको बीजेपी का भी पार्टी बता के उसको नाराज किया उन्होंने, उसका क्या इंपैक्ट आया।
हम्म हाँ, हम्म लेकिन जब दो लेकिन देवबंद की सभा में, देवबंद की जो जो साझा रैली हुई थी उसमें चंद्रशेखर के लोग गए और वहां उन्होंने bsp के पक्ष में नारेबाजी की, बड़ी बड़ी संख्या।
अब जो खाप, नहीं नहीं, उन्होंने भीम आर्मी के पक्ष में नारेबाजी की और उनको उनको हटाया गया वहां से।
हाँ, भीम आर्मी के पक्ष में भी की।
उनको तो देखिए, अगर उनको तो निगलेक्ट करने की लगातार कोशिश हो रही है और भीम आर्मी एक रणनीति के तहत लगातार मायावती की तारीफ इसलिए कर रहे हैं कि वो नहीं चाहते कि उनके लोग उनसे नाराज हों, क्योंकि मायावती जी बड़ी नेता हैं, वो अभी उभरता हुआ नेता है।
हाँ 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 हम्म
तो वो तो एक रणनीति है कि भाई हम इनके इनके इनसे इनके सिंपैथी मिलेगी ना कि ये तो मायावती के साथ जुड़ा है और ये बहन जी इसको नहीं पूछ रही हैं।
हाँ, और वो वोट काटने वाले या वोट का बिखराव करने वाले गुट के तौर पे नहीं सामने आना चाहते।
हाँ, लेकिन पब्लिक की सिंपैथी तो उससे जुड़ रही है ना कि भाई ये तो मेहनत कर रहा है, ये तो कम्युनिटी की बात कर रहा है, मायावती जी क्यों इसको बार बार बीजेपी का आदमी बता रही हैं।
हाँ हाँ
बहरहाल, लेकिन इन सारी चीजों को अगर आप देखें तो जो मुद्दे की बात है, एक गठबंधन मुद्दा लेके सामने नहीं आया।
हम्म हम्म हम्म
सिर्फ एक ही मुद्दा है कि हमें बीजेपी को हराना है, एक ही मुद्दा है कि हमें नरेंद्र मोदी का रास्ता रोकना है।
मतलब कुल मिलाकर के हाँ, हमने भी हम भी जिन इलाकों में वोटिंग हुई है आज, उसमें बहुत सारी बहुत सारे सीटों पे मुझे जाने का मौका मिला और हमने बहुत सारे लोगों से बातचीत की। और एक बात जो बिल्कुल जो आप कह रहे हैं मैं उससे सहमत हूं कि कुल मिलाकर के मुद्दे नहीं है, मुद्दा सिर्फ ये है कि या तो मोदी को वापस लाओ या मोदी को हटाओ।
अच्छा, एक मुद्दा और आर एल डी का मुद्दा क्या है कि हमको जिता दो भैया।
हाँ हाँ
क्यों जिता दो कि हम ही हमारा आखिरी इलेक्शन है।
हाँ
ये मतलब कहाँ है मुद्दा इसमें कि हमको जिता दो, हम क्योंकि हमारी पैतृक एक वंशानुगत हम हमें जीत, हम जीतते रहे हैं, पिछली बार हार गए तो इस बार जिता दो।
हम्म हाँ हाँ ठीक बात है।
अब जनता, अगर जनता सिर्फ इसलिए जिता दे कि आप जाट कम्युनिटी के हैं और आपके पिताजी किसान नेता थे, तो आपने तो भैया चीनी मिलें बिक रही थी तो आप कहाँ थे जब दंगे हो रहे थे?
हम्म प्रियंका गुप्ता। हाँ हम्म हाँ
ये बात सही है तो पूछना चाहिए कि आप कहाँ थे। और जब वहां पे एक कम्युनल हार्मनी क्रिएट करने की बात थी तो आपका रोल क्या था वहां पे?
हाँ
तो वो वो बातें भी सामने आएंगी।
हम्म
अभी गेहूं किसानों की समस्या हो, धान किसानों की समस्या हो, गन्ना किसानों की समस्या हो, उसमें आपने कौन सा ऐसा मटेरियलिस्टिक चेंज किया है जो दिखाई पड़ रहा हो?
हम्म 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 लेकिन लेकिन ये बात भी सच है कि उस इलाके में अ, इसी इन्हीं तरह की इसी तरह के सेंटिमेंटल इश्यूज पे वोटिंग पहले होती रही है, लोग वोट डालते रहे हैं कि चौधरी, हाँ चौधरी के नाक का
सिर्फ इसलिए आपको वोट दे दिया जाए कि आप एक एक परिवार को रिप्रेजेंट करते हैं, निश्चित तौर पे होती रही है।
मैं जवाब दे दूं सर?
सवाल है और ये हम कटने नहीं देंगे, मतलब तो ये ये वाला सेंटिमेंट पहले भी रहा है और मुझे लगता है कि इस बार
मैं मैं
लेकिन सर ये सेंट
भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि वो सेंटिमेंट इस बार भी कई इलाकों में था।
नहीं नहीं, इस बार तो बहुत बदल गया है ना।
मैं जवाब दे दूं सर?
हाँ
इस बार सोशल मीडिया चौदह के बजाय दो हज़ार उन्नीस में अगर आप देखेंगे पांच साल में कितना ज्यादा चेंज आ गया है, कितनी बड़ी बड़ी तादाद में लोगों में कितना अवेयरनेस आया है।
हाँ हाँ
एक मैसेज कोई अगर बीजेपी के समर्थन में चलता है तो उसके काउंटर में सतहत्तर तरीके के मैसेज आ जाते हैं मार्केट में, और मीडिया तक कंफ्यूज हो जाता है कि इसमें सही कौन सा है।
हाँ हाँ
तो ये पब्लिक के बीच में भी है और पब्लिक के बीच में सरकारों के कामकाज हैं, तीन राज्यों के चुनाव के रिजल्ट हैं, केंद्र में जो कुछ भी हो रहा है उसकी सारी घटनाक्रम है, और उत्तर प्रदेश के हालात भी हैं, और क्यों गठबंधन बना इसके कारण भी हैं।
सही कौन सा है? हाँ ठीक है। हाँ
तो पब्लिक के सामने तो सा, सा,
ठीक है। प्रियंका गुप्ता, क्या क्या जैसा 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 कह रहे हैं, हाँ मैं आपके पास आऊंगा अभी।
सर वो आर एल डी पे कहा, मैं बोल दूं कुछ?
प्रियंका गुप्ता, क्या जी जिस तरीके से अभी विजय उपाध्याय कह रहे हैं कि मुद्दों की गैर मौजूदगी, मुद्दे गायब हैं इस चुनाव से, उसकी एक बड़ी वजह क्या ये भी हम इसको इस तरीके से देखें क्या कि बतौर विपक्ष कांग्रेस उन सवालों को बड़ा करने में, उन सवालों को सही तरीके से उठाने में क्या नाकाम रहा है, जिससे कि बीजेपी ने जो नैरेटिव गढ़ा उसके खिलाफ एक एक दूसरे दूसरे जो सरोकार और सवाल हैं उसको खड़े किए जाएं उसके सामने, ऐसा करने में नाकाम रही है कांग्रेस।
देखिए, बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप जिस तरह से देखिए स्टार्टिंग से लेके आज तक राहुल गांधी जी जिस तरह से रफाल के मुद्दे को उठा रहे थे, जिस तरह से बेरोजगारी का मुद्दा उठ
हम्म हाँ, लेकिन वो ऐसा लोग बता रहे हैं कि वो पिट गया मुद्दा, वो काम नहीं कर पा रहा।
कहाँ पिट गया आज तो देखिए कल ही वो जो है सुप्रीम कोर्ट ने उसको दोबारा जो पुनर्विचार याचिका है उसको
हम्म
जो है मंजूर कर लिया है।
हाँ, एक्सेप्ट किया, हाँ।
तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप देखिए कि कहीं ना कहीं उसमें झोल है, कहीं ना कहीं दाल काली है।
हाँ।
तो आप देखिए कि वो बहुत बड़ा एक पॉजिटिव मैसेज भी गया है वो जनता के सामने। आप जिस तरह से देखिए कि नमो चैनल बिना किसी जो है ब्रॉडकास्टिंग लाइसेंस के चलाया जा रहा था, तो उसको भी जो है चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया।
हम्म लेकिन लोग बता रहे हैं कि राफेल जैसे मुद्दे जो हैं वो पब्लिक से में कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं ऐसे मुद्दों के जरिए। आप आप हाँ, पब्लिक से जुड़ने वाले मुद्दों को उठाने में या उसको बड़ा करने में बहुत बहुत सफ, सफल नहीं रही है कांग्रेस, इस तरह से लोग देख रहे हैं।
देख देखिए, पब्लिक ये समझती है कि जो पैसा अनिल अंबानी जी को मिल रहा है वो पैसा उन्हीं का तो है, तो कहीं ना कहीं पब्लिक को ये तो ये हिट करेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं करेगा।
हम्म
क्योंकि जिस पिक्चर में पहले प्रधानमंत्री जी आए थे दो हज़ार चौदह में, उन्होंने कहा था कि मैं जो है भ्रष्टाचार को खत्म कर दूंगा।
अच्छा। हम्म हम्म
तो भ्रष्टाचार को जब खत्म करने की इन्होंने बात कही तो नोटबंदी भी उसी पे बेस्ड की थी।
हम्म हम्म
जब नोटबंदी की तो तब भी लोगों को देखिए कितना विश्वास था कि नोटबंदी जो की गई है इससे भ्रष्टाचार खत्म होगा और इसके बाद एक ऐसी अर्थव्यवस्था आएगी जो बिल्कुल क्लीन एंड नीट होगी।
हम्म हम्म हम्म
तो देखिए आज नोटबंदी का क्या हास्य है। आप देखिए नोटबंदी की वजह से बिजनेस तबाह हो गए, छोटे बिजनेस जितने भी थे, और उसके साथ में लोगों के छोटे-छोटे रोज
हम्म हाँ, लेकिन हाँ, अब उसकी चर्चा कहाँ कर रही है कांग्रेस? तो कांग्रेस उसकी चर्चा कहाँ करती हुई दिखती है? कहीं नहीं दिखती।
कांग्रेस ही तो चर्चा कर रही है। आप ये देखिए कि जिस तरह से राहुल गांधी जी हर मंच से एक मुद्दा उठा रहे हैं, हर मंच से बेरोजगार बे, बेरोजगारी का जो आंकड़ा है उसको देखिए कि किस तरह से राहुल गांधी जी ने पूरा फोर्स के साथ में उठाया।
हाँ।
और आप में, हमारा मैनिफेस्टो देखिए, मैनिफेस्टो में भी यही सारी चीजें मुद्दे उठाए गए हैं कि जो रोजगार है जो पहले प्रॉमिस किए गए थे दो करोड़ रोजगार के,
हम्म तब भी तब भी ये जो ये जो परसेप्शन है वो क्यों बना हुआ है अभी भी कि ये चुनाव जो है वो मोदी हटाओ मोदी बचाओ, मोदी हटाओ मोदी बचाओ वाले वाले ही पूरे पूरे आ, मुद्दे के इर्द गिर्द क्यों घूम रहा है?
ये परसेप्शन देखिए, ये परसेप्शन जो भी बनाया गया है ये मीडिया के द्वारा बनाया गया है।
मतलब ये भी एक सवाल है ना कि हाँ।
ये परसेप्शन देखिए बनाया गया है, इसके लिए उन्होंने बहुत पैसा खर्च किया है। तो वो परसेप्शन उन्होंने इसलिए बनाया क्योंकि वो एक व्यक्ति विशेष की तौर पर दिखना चाहते हैं, वो एक पार्टी विशेष के तौर पर नहीं दिखना चाहते।
आप देखिए कि इस पार्टी में जितने भी पुराने चेहरे थे आज उनकी कोई वैल्यू नहीं है, वो कहीं साइडलाइन कर दिए गए हैं, चाहे वो छह बार चुनाव जीते हो चाहे वो इससे ज़्यादा चुनाव जीते हो, पर वो आज साइडलाइन है, उनको कोई सुनने वाला नहीं है, उनकी कहीं कोई तस्वीर नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो आप देखिए किस तरह से ये एक व्यक्ति विशेष का चुनाव दिखाया जा रहा है। आप देखिए किस तरह से जो, जो इनका मैनिफेस्टो है उसमें एक व्यक्ति विशेष की ही फोटो है, तो ये चुनाव ही इसी पे लड़ रहे हैं।
हम्म अच्छा।
और इन्हों इन्हें जितनी भी मतलब भारतीय जनता पार्टी है उसको ये विश्वास है कि मोदी जी कुछ चमत्कार करेंगे और जीत जाएंगे, काम करने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म अच्छा।
तो ये पांच साल सबने उसी में काट दिए कि मोदी जी कुछ ना कुछ तो चुनाव के ऐन वक्त पर करेंगे और सारी जनता बिल्कुल जो है इमोशनल होकर इनको वोट कर देगी।
हम्म फिर से मुरीद हो जाएगी। हाँ।
जी, तो आप देखिए, लेकिन ये भी तो एक हद तक हो सकता है ना, आप जनता को कितना मूर्ख बना सकते हैं।
अच्छा। हम्म
आप रोजगार की बात करते हैं, डेट नहीं बताते, आंकड़े नहीं दे रहे हैं।
हम्म
आज आपकी कितना रोजगार आपने बांटा और आप बता रहे हैं कि आप भ्रष्टाचार मिटा देंगे। नोटबंदी के बाद आज आप निकल कर नहीं आते।
हम्म
आपने कहा था टैक्स पेयर बढ़ गया, आज देखिए पचास हजार करोड़ रुपए का जो टैक्स पेयर होता है वो कम हो गया है। तो आप देखिए कि ये सारा क्या है।
हम्म
आप देखिए मंदी जैसी स्थिति हो गई अगर इतना टैक्स पेयर कम हो गया हमारा।
ठीक है,
तो ये सारी समस्याएं हैं, चाहे वो किसान हो, चाहे वो नौजवान हो, चाहे वो बॉर्डर पे शहादत हो, हर मुद्दे पर फेल हैं।
ठीक है। कपिश श्रीवास्तव। हम्म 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 हम्म
यही तो जेन्युइन मुद्दे हैं। आप कहते हैं राष्ट्रवाद मुद्दा है, अगर राष्ट्रवाद मुद्दा है तो फिर आप ये बताइए कि पाकिस्तान के डे पे आप उनको बधाई देते हैं, वो आपको शुभकामनाएं देते हैं कि आप इलेक्शन जीतेंगे तो हम जो है आपसे शांति वार्ता करने में ज्यादा अच्छा होगा।
हम्म
तो ये सब क्या है?
हम्म
ये दो फेस चेहरा नहीं है। आप देखिए जनता के सामने कुछ और और रियलिटी कुछ और।
हम्म ठीक है। हाँ।
आप बिरयानी खाते हैं, बिना बुलाए चले जाते हैं, तो ये सारी चीजें क्या जनता को दिख नहीं रही होंगी?
हम्म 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 ठीक है। कपिश श्रीवास्तव, पहले फेज का जो चुनाव है वो मतदान खत्म हो गया है और कोशिश जो जिस इलाके में, यूपी के जिस इलाके में चुनाव थे वहां ये एक बड़ा आ, बहुत सेंटिमेंटल इशू रहा है और लोग ऐसा कहते रहे हैं कि चाहे ठीक है बातें जितनी हो जाए चुनाव के पहले, जब मतदान का वक्त आएगा तो सारा मामला एच एम हो जाएगा और वो एच एम का मतलब है कि हिंदू मुसलमान हो जाएगा। आपको मतलब इस बार चुनाव में क्या लगता है कि ये जो आ, कोशिश बीजेपी की रही है और जैसा कि अभी हमने कहा भी और बहुत सारे लोग और भी कह रहे हैं कि अली बजरंग बली इस तरह के जो बयान दिए जा रहे हैं उसका मकसद यही रहा है, वो वो करने में बीजेपी नाकाम हुई है, आपको लगता है कि वो कार्ड इस बार भी चल रहा है?
नहीं रंजीत जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। बीजेपी कभी भी विकास परक राजनीति उसने की ही नहीं।
हम्म
जब भी उसने अगर कोई राजनीति की है तो आस्था को परवान चढ़ा करके ही राजनीति की गई है, और जब आस्था परवान चढ़ाई जाती है तो उसमें सांप्रदायिकता भी एक हिंदू मुस्लिम कह लीजिए वो बिल्कुल आती है।
हम्म हम्म
और दूसरी चीज़ ये है कि इनका छद्म राष्ट्रवाद, ये दो ही आवरण हैं इनके जो ये ले करके अपने इस देश के अंदर चलते हैं और लोगों को छलने का काम करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये मुद्दों का चुनाव हुआ है।
हम्म
अभी मैं सुन रहा था उपाध्याय जी को, उनके प्रश्न उनके मन में होगा, उनको ऐसा लगा होगा कि गठबंधन के पास कोई मुद्दे नहीं है।
हम्म
तो
नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा मुद्दे नहीं, मैंने ये कहा कि मुद्दे पेश नहीं किया जनता के सामने लिखत पढ़त में कि तीनों दल ने कोई साझा घोषणा पत्र दिया हो या साझा कॉमन मिनिमम प्रोग्राम दिया हो,
नहीं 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 नहीं,
हम्म
जो एक जरूरत होती है गठबंधन की।
हम सरकार बनाने नहीं जा रहे हैं उपाध्याय जी, बहुत अंतर होता है। मेरा विनम्र निवेदन है कि सुन लें आप, मुद्दा विहीन ये महागठबंधन नहीं है, मुद्दों के आधार पर ही ये गठबंधन बना है और जनता के बीच हमने अपने बूथ स्तर की कमेटियों को भेजा है और उनसे रिस्पांस लिया है कि किस तरीके का गठबंधन इस गठबंधन एरा में जो भारतीय जनता पार्टी का बड़ा कुनबा है, बयालीस दलों का रहा और अब शायद छत्तीस दलों का है, तो उनको कैसे रोका जा सके।
हम्म हम्म हम्म
तो जिनको जिन पे हमारी जनता ने विश्वास किया कि इनको साथ आना चाहिए, क्योंकि हम समान विचारधारा के भी थे, क्योंकि सामाजिक न्याय और समतामूलक समाज की स्थापना हमारे आधार में थी, तो इस वजह से ये तीनों दल एक भी हुए।
हम्म हम्म
दूसरी बात मैं आपको कहना चाहूँ कि मुद्दा क्या होता है।
हाँ।
मुद्दा hindu musalman तो ये करेंगे ही, और हमारी कोशिश होगी कि ये ना होने पाए।
हम्म हम्म
हम बात करेंगे क्यों इनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, दो ढाई साल की उत्तर प्रदेश के अंदर और पांच साल की केंद्र सरकार के अंदर, तो ये हमेशा मुद्दों से भागेंगे।
हम्म
हम लोग तो यही इंतजार कर रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी की जुमलाई सरकार जो दो, दो हज़ार चौदह के अंदर अपना संकल्प पत्र लाई थी, वो दो हज़ार उन्नीस में लाएगी कि नहीं लाएगी, प्रश्न इतना बड़ा था।
हम्म हम्म
लेकिन एक बात मानना पड़ेगा कि कहा नहीं जाता कि उल्टा चोर सेंधी में गाए, तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है सेंध लगाते समय गाना जरूर गाती है, लेकिन देश की जनता समझदार है।
अच्छा। हम्म हम्म
वो पूछ रही है कि संकल्प पत्र दो हज़ार चौदह का आपने एक से लेकर के जेड तक का वादा आपने पूरा नहीं किया और आपने दो हज़ार उन्नीस में नए सपनों का कौन सा भारत पेश कर दिया।
हम्म हाँ। हम्म
जनता वो पूछ रही है माननीय मोदी जी से कि पचास दिन आपने मांगे थे कि नोटबंदी के बाद मैं देश को, देश की जनता को उसको सपना का भारत दूंगा।
हम्म हम्म
मैं पूछना चाहता हूं, मैं इसलिए पूछना चाहता हूं कि देश की जनता, प्रदेश की जनता ये पूछ रही है मोदी जी से कि पचास दिन नहीं, साल, डेढ़ साल, दो साल बीत गए, आपने उनके कौन से सपने का भारत बना करके दिया है?
हम्म हम्म
क्या खोंचा वाला, क्या ठेले वाले ने मॉल में अपनी दुकान कर ली है?
हम्म
या दो हजार दो करोड़ लोग जिनको आपने रोजगार देना था उनको आपने बेरोजगारी के दर पे पहुंचा दिया, और इस कदर पहुंचा दिया है कि आज टैक्स टैक्स पेयर ये कहते हैं फर्जी रूप से बढ़ गया, वो तो घट गया है, पॉइंट एट परसेंट की बढ़ोतरी कोई मायने नहीं रखती जहां चौदह परसेंट रूप से बढ़ता रहा हो।
हम्म चंद्रमोहन चौबे, हाँ, बहुत सारे सवाल, बहुत सारे सवाल हैं जिसका जवाब देना है आपको।
जी बिल्कुल।
हम्म
सबसे पहली बात, इनका जो मुद्दा है कोई ना विकास का है और ना ही भारत को सशक्त करने का।
हम्म हम्म हम्म
इनका सिर्फ एक सशक्त करना है इनको, एक या उसमें कई नाम, चाहे भ्रष्टाचार को सशक्त करना है, वंशवाद को सशक्त करना है, सांप्रदायिकता को भड़काना है, ये तीन इनके मुद्दे हैं सिर्फ।
हम्म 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 हम्म
और वंशवाद की बात इसलिए कह रहे हैं कि उस मंच पर मायावती जी का भी भतीजा, उस वंश पर सपा का वंशवाद जगजाहिर है, उस मंच पर
हम्म
जय सिंह जयंत से लेकर अजीत चौधरी जी से लेकर, और देखिए आपको एक चीज बताते जात की बात पे, जाट जो होता है ना बड़ा स्वाभिमानी बिरादरी होता है।
हम्म हम्म
राजा सूरजमल,
हम्म
राम रामपाल, ये लोग ऐसे रहे हैं जो मुगलों से लड़े हैं अपने स्वाभिमान के लिए, देश की सुरक्षा के लिए, देश के।
अरे असल मुद्दे पे बात कीजिए चौबे जी, कहाँ देश को भटका रहे हैं? जैसे मोदी जी भटका रहे हैं वैसे आप भटका रहे हैं।
और नहीं बिल क्यों सहारनपुर में, सहारनपुर में किसने कहा?
विकास की अगर आपको बात करनी थी, आपको देश ने पांच साल सरकार चलाने के लिए दिया था, तब चौबे जी आपने विकास की
देखिए आपको मौका मिलेगा, आप बोलिएगा। देखिए गलत बात
हाँ,
बात नहीं की।
बिल्कुल नहीं, आपने
लेकिन लेकिन चंद्रमोहन
आज आप कहते हैं
बोला,
चौबे चंद्रमोहन चौबे आपको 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 उन सवालों का जवाब देना चाहिए,
कि विपक्ष पर विकास का मुद्दा नहीं है। विकास आपके संकल्प पत्र पे बात पूछता है तो आप कौन
हम
उन
से विकास को
जवाब दे रहे हैं जी,
सवालों का जवाब देना चाहिए जो सवाल
दिखाना चाहते हैं?
हम जवाब दे रहे हैं,
आपसे किए गए।
आपको अगर केंद्रित होना है तो अपने विकास की बात
हम जवाब दे रहे हैं।
हाँ
बताइए कि आपने पिछले पांच साल के अंदर इस देश को किस पैमाने पे विकास किया है, कैसे
देखिए
हाँ,
आज हंगर इंडेक्स के अंदर हम पचपनवें स्थान से एक सौ तीनवें स्थान पे पहुंच गए।
बता रहे हैं, धैर्य से सुनिए, धैर्य से सुनिए, धैर्य से, धैर्य से सुनिए,
आप बताइए इस चीज को कि कैसे अमीर और गरीब की खाई में इतनी ज्यादा बढ़ोतरी हो गई। आप कहते हैं प्रतिवर्त एक प्रति व्यक्ति का इनकम अगर बढ़ा है तो आप बताइए कि खोंचे वाले के इनकम को बढ़ाने का आपने क्या काम किया।
धैर्य से सुनिए, बिल्कुल धैर्य से सुनिए, धैर्य पहले बोल लीजिए आप,
आपने अंबानी और अडानी का इनकम बढ़ा करके उसको प्रति व्यक्ति आय में, आपके अर्थशास्त्र को इस गरीब गरीब देश की
ठीक है ठीक है
बोल लीजिए आप,
जनता जान रही है कि आप किस तरीके से फेक आंकड़े, आप
ठीक है ठीक है कपिश कपिल
बोल
आंकड़े
श्रीवास्तव, हाँ बोलने दीजिए
लीजिए
से बात मत
इनको,
आप।
कीजिए। आप बताइए कितने लोगों को रोजगार देने का काम किया है, आपके आंकड़े कहां हैं?
बोलने दीजिए। ठीक है ठीक है ठीक है
आप आप सरकार में रह
बौखलाहट, ये हार, इनको अपनी
ठीक है
करके इस तरह की इस तरह की बात आप नहीं कर सकते हैं चौबे जी।
हार दिख रही है, इनको अपनी हार दिख रही है कि विकासवाद,
आप पहले बताइए कि पांच साल के आपके विकास का
ठीक है
राष्ट्रवाद इस बार जीतने जा रहा है।
मानक कहां है, आपको देना होगा जवाब।
ये इनकी बौखलाहट है, ये जो चिल्ला रहे हैं ना, ये जो चिल्ला
और अगर आप जवाब नहीं देंगे तो यह इसकी देश की जनता हर चौराहे पे आपसे
ठीक है
रहे हैं,
यह
ठीक है
ये पक्ष नहीं
प्रश्न करेगी और हर बूथ से
ठीक है, आप
रखने।
आपको निकाल फेंकने का काम करेगी।
चुप होंगे तब जवाब देंगे ना, आप चुप होंगे तब तो जवाब देंगे।
बिल्कुल जी जी,
हाँ जवाब दीजिए चंद्रमोहन चौबे। हम्म हम्म बहुत सारे सवाल हो गए, बताइए तो जल्दी जवाब तो दीजिए।
जब जन बिल्कुल बिल्कुल हमने क्या, हमने सबका
अब फिर आप आप इधर उधर मत, दाएं
अब
बिल्कुल हम दाएं बाएं
बाएं मत जाइए, हाँ टू the
सूरजमल की ओर मत जाइए, सीधे
नहीं जा रहे हैं, हमने
point बात करिए।
विकास पे बात कीजिए।
बिल्कुल पॉइंट वाली बात कही है कि इस बार वंशवाद खत्म होने जा रहा है, इस बार भ्रष्टाचार खत्म
हाँ हाँ हम्म
अरे सबसे ज्यादा तो अपने आपने वंशजों को दिया है टिकट, सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी ने दिया है, पैंतीस टिकट इन्होंने दिया है अपने पुत्रों को और अपने रिश्तेदारों को दिया है।
होने जा रहा है, इस बार गुंडागर्दी खत्म होने जा रही है। एक नए भारत का, एक चमकते भारत का, विश्व शक्ति भारत का उदय होने जा रहा है।
कल कल्याण सिंह के बच्चे भी लड़ेंगे, कल्याण सिंह भी लड़ेंगे, उनके पोते भी लड़ेंगे,
ये देश की जनता दो हज़ार चौदह की, उसको याद है कि जब देश में
हम्म
आशुतोष टंडन भी लड़ेंगे, उनके पिता लालजी टंडन भी लड़ेंगे, जूता बाजार करने वाले लोग शरद मणि त्रिपाठी और रामपति राम त्रिपाठी के सपुत्र भी लड़ेंगे, जिन्होंने कभी संगठन के लिए कोई काम नहीं किया है।
चारों तरफ बम फटा करते थे, हर रोज घोटाला हुआ करता था, हर रोज पूरा अर्थव्यवस्था चौपट कर दिया था इन्होंने, विकास दर इन्होंने नीचे कर दिया था, महंगाई चरम पर था।
उसी तरीके से आप सिंधिया जी के पुत्र को देख लीजिए, इनके आप उसी तरह से धूमल के पुत्र को देख लीजिए, ये
ये आप चिंता ना
ठीक है, हाँ
कौन से परिवारवाद की बात करना चाहते हैं?
करिए, हम अरे आप क्या बात करोगे, आप तो वंशवाद पे बात नहीं कर सकते हो।
ठीक है ठीक है, हो गया। हाँ ठीक है, एक एक करके बात कर लें, एक एक करके बात कर लेंगे, एक एक करके,
वंशवादी का एक जमात आपने
जब आप नहीं
एक
खत्म कर दिया
होते
एक करके बात
है।
तब आप
उस
कर लेंगे।
कहते।
मंच पर सिर्फ
हाँ
लोकतंत्र के अंदर देश को भ्रम
परिवारवाद, वंशवाद दिख रहा
ठीक है
फैलाने का काम मत कीजिए।
था, देश की जनता की
लोकतंत्र के अंदर
ठीक है ठीक है
चिंता नहीं कर रहे थे,
निर्वाचन होता है और
ठीक है
देश की जो है
निर्वाचन के अंदर कोई
कपिल श्रीवास्तव,
सुरक्षा की चिंता नहीं कर रहे थे।
परिवारवाद नहीं होता है।
ठीक है चंद्रमोहन चौबे, हो गया हो गया, हाँ ठीक है, एक अपडेट मैं अपने, अच्छा ठीक है, हो गया ना, हो गया, अब अभी
मायावती कैसे बोल रही थी कि, कि हम मुसलमान, पहले मुसलमान किसने बोला? आप मुसलमान बोलोगे तो हम हिंदू बोलेंगे,
पहले किसने बोला?
उन सवालों पे आएंगे।
उन बहुसंख्यकों की भी बात
अखियाली से आप पूछ रही है, हम बता
तो
चाहिए, ये सब
बजरंगबली से खुश है और वो भी ऐसा
उन सवालों पे भी
बहुसंख्यकों की बात नहीं सुनते
व्यक्ति जो
आते हैं, आते हैं,
हैं।
धार्मिक मठ का महंत और इस, इस, इस
एक मिनट। इस बीच में, इस बीच
तुष्टीकरण नहीं चलेगा, ये
प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जो
हाँ,
नया भारत है,
संवैधानिक और ऐसे पद पे बैठे
चुनाव आयोग
बिल्कुल नहीं।
हैं
की तरफ से
आप चिल्लाओ,
वो देश को विभाजन करने का
ठीक है, ठीक है,
इस देश में
काम कर रहे हैं।
हो गया, हो गया, धैर्य रखिए, धैर्य रखिए चंद्रमोहन चौबे, हो गया, हो गया, हाँ ठीक है, ठीक है।
पचासी प्रतिशत की आवाज सुनी भी जाएगी, उसके पक्ष में हम बोलेंगे, आप चाहे जितना आरोप लगाइए।
इस बीच चुनाव आयोग की तरफ से कुछ आंकड़े आ गए हैं, एक बार हम बताएं, शाम छह बजे तक के आंकड़े हैं, फिर भी ये फाइनल, ये आखिरी अंतिम आंकड़े नहीं हैं, लेकिन सहारनपुर में सत्तर दशमलव छह आठ परसेंट यानी कि करीब करीब सत्तर इकहत्तर परसेंट वोटिंग हुई है।
बोलिए नहीं, जवाब दिए।
पिछली बार यहाँ चौहत्तर फीसदी के आसपास वोटिंग हुई थी। कैराना में बासठ दशमलव एक, मुजफ्फरनगर में छियासठ दशमलव छः, बिजनौर में चौंसठ दशमलव चार, मेरठ में तिरसठ, बागपत में भी तिरसठ, गाजियाबाद में सत्तावन और गौतम बुद्ध नगर इस बार थोड़ा सा बढ़ा है, साठ के साठ फीसदी के आसपास वोटिंग हुई है। कुल जो परसेंटेज है एवरेज वो है सिक्सटी थ्री परसेंट। पिछले बार के मुकाबले जैसा कि आप कह रहे थे विजय जी, ये कम ही दिख रहा है और मुझे लगता है कि जो पिछले बार का आंकड़ा था चौंसठ पैंसठ फीसदी से लेकर के उनहत्तर और बहत्तर चौहत्तर फीसदी तक के आंकड़े थे, वो मुझे लगता है कि इस बार तो नहीं ही जा पाएगा। उस हिसाब से एक बार जरा इसको समझ लें कि क्या आप इसको ये देखते हैं कि इस बार जो पोलराइजेशन की कोशिश की गई उसके पर्याप्त नतीजे <laughs> नहीं आए हैं, इस तरीके से इसको देखें क्या?
नहीं देखिए, पिछली बार के जब चुनाव हुए तो वो तो दंगे की बिल्कुल छांव में हुए थे।
हाँ
तेरह में दंगे हुए थे, उसके बाद चौदह में चुनाव हुए थे और एक बड़ी तादाद में लोग वहाँ कैंपों में, शरणार्थी शिविरों में थे अपने ही गांव के बगल में, तो वो माहौल तो थोड़ा भिन्न था।
हाँ हम्म हम्म हम्म
इस बार काफ़ी चीज़ें बदली हुई हैं और जो अपोजिशन है वो यूनाइटेड है और एजेंडा भी बिल्कुल क्लियर है, अपोजिशन का भी और रूलिंग पार्टी का भी।
हम्म हम्म हम्म
और ये बात सही है, देखिए विपक्ष भले भी नाराज़ हो जाए, हम लोगों की बातचीत से कई बार कोई अगर तथ्य है वो अगर किसी पार्टी के खिलाफ जाता है तो नाराज़गी उनकी स्वाभाविक भी है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये बात सही है कि सबसे पहले मायावती जी ने इस बात को छेड़ा वहाँ पे, और कोई ज़रूरत नहीं थी उसकी छेड़ने की, क्योंकि जब गठबंधन हुआ तो स्वाभाविक था कि माइनॉरिटी वोट अगर बीजेपी को हराना चाहेगी तो वो गठबंधन के साथ ही जाएगी।
हाँ हम्म
लेकिन कांग्रेस को सहारनपुर की सीट की वजह से मुझे लगता है उन्होंने बोल दिया, क्योंकि सहारनपुर में जो कांग्रेस का प्रत्याशी था चौदह में उसको चार लाख वोट मिले थे और वही प्रत्याशी रिपीट कर रहा था, और शायद इस बात का आभास था बसपा की नेता को कि शायद भीम आर्मी उनके साथ जाएगी, और वो जो वो दिमाग में था शायद उसकी वजह से उन्होंने बोल दिया।
हाँ। हम्म
उसके बाद से वहां की केमिस्ट्री बदली है, नहीं तो बात सही है, वहां गन्ना के किसानों की बात होती थी, वहां पे बात हो रही थी डेवलपमेंट की बात हो रही थी, वहां पे बात हो रही थी कि बीजेपी को कैसे रोकना है और कैसे नया प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से देना है, इस बात पे बहस चल रही थी।
अच्छा। हम्म हम्म
लेकिन अचानक से बहस बदली और वहां अली और बजरंगबली भी आ गए, फिर लोगों को मौका मिल गया और सबने अपने घोड़े दौड़ा दिए वहां पे।
हाँ।
लेकिन ये जो वोट परसेंटेज कम हुआ है ये मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि अगर इसको बाई इलेक्शन के हिसाब से देखता हूं तो मुझे लगता है बीजेपी को नुकसान होगा, लेकिन अगर जनरल जो टेंडेंसी है कि अगर वोट परसेंटेज ज्यादा होता है तो एंटी इनकम्बेंसी है, सत्ता के खिलाफ है, लेकिन अगर एज यूजुअल है तो वो सत्ता के खिलाफ नहीं माना जाता, परंपरा यही है।
हम्म
लेकिन परंपराएं और मिथक चुनाव दर चुनाव टूट रहे हैं।
हम्म टूट रहे हैं, हाँ
मुझे लगता है कि दोनों को चिंता करनी चाहिए, इसमें गठबंधन को भी चिंता करनी चाहिए और बीजेपी को भी चिंता करनी चाहिए, और शायद सेकंड फेज में चीजें क्लियर होंगी कि वास्तव में चीजें जाएंगी कि, किस तरफ।
ठीक बात है, हम्म
दूसरी बात, किस इलाके से वोटिंग कितनी हुई है, माइनॉरिटी इलाकों में बूथ जो उनके क्लियर हैं वहां से कितनी वोटिंग हुई है, या जो जनरल बाकी अदर्स हैं उनके इलाके में किस तरह की वोटिंग हुई है, तो उससे शायद चीजें साफ होंगी।
ठीक बात है, हम्म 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 ठीक बात है। दयानंद पांडे, जो जो एक तरीके से ब्रॉड, अगर बहुत मोटे मोटे उसमें बात करें तो क्या सिग्नल मिल रहा है इस पहले चरण के वोटिंग के बाद, जिस तरीके से ट्रेंड दिख रहा है, तो जो जनरल ट्रेंड क्या दिखाई दे रहा है इस बार, चूंकि इक्यानवे सीटों पे चुनाव हो चुके हैं, मतदान खत्म हो चुका है, और देखा जाए तो एक तरीके से एक चौथाई तो नहीं मतलब, लेकिन पांचवें हिस्से के बराबर तो करीब करीब वोटिंग हो ही गई। अब इसका इस ये बहुत हद तक तय करेगा कि इसके बाद हो सकता है कि इससे मिलने वाले जो ट्रेंड है या जो सिग्नल मिला होगा पार्टियों को, उसके हिसाब से आने वाले दिनों में वो अपने कैंपेन की स्ट्रेटजी में बड़ा बदलाव कर सकते हैं। आपको क्या लगता है कि जैसे चल रहा है चुनाव उसी दिशा में जाएगा, या इसके बाद बीजेपी और कांग्रेस दोनों गियर बदलने वाली?
देखिए, चुनाव कोई चावल का दाना नहीं है कि आप एक दाना लेके देख लें और जान जाएं कि चावल पक गया है कि नहीं पक गया है।
हम्म हम्म हम्म
चुनाव की कई आ, आ, सारी सिलवटें हैं, बहुत सारी करवटें हैं।
हम्म
दिक्कत यह है कि चुनाव इस बार बिल्कुल एक तरफा है,
हम्म एक तरफा है,
ये गठ बिल्कुल एक तरफा है। मोदी हटाओ मोदी बचाओ, यही चुनाव है, एक तरफा ही है।
हाँ हाँ ठीक, हाँ हाँ, वो हम मैंने मुद्दों की बात की क्योंकि बहुत सारे, मैं ये जो हाँ पश्चिमी यूपी के बहुत सारे इलाकों में गया मैं, लोगों ने कहा कि बहुत सारी बातें, बहुत सारी दिक्कतें गिनाई, लेकिन जब पूछा गया कि वोट कैसे, तो वोट में सिर्फ मोदी की बात हो रही थी।
आप खुद कह रहे थे मोदी हटाओ मोदी बचाओ, तो हाँ, यही एक मुद्दा है, दूसरा कोई मुद्दा है भी नहीं। नहीं नहीं, पूरे देश में यही एक मुद्दा है और इस मुद्दे को गठबंधन जो है ठीक से, वही कह रहा हूं मैं कि इस मुद्दे को गठबंधन ठीक से साध नहीं सका है।
हाँ
अगर ये महागठबंधन सचमुच होते, पूरे देश में एक साथ होते, तो बीजेपी साफ हो जाती।
हम्म हम्म
जहां तक आज के चुनाव की बात है, मेरा मानना है कि अगर पचास परसेंट से कम वोटिंग जहां हुई है वहां भाजपा साफ है।
हम्म
और नहीं नहीं पचास परसेंट से कम नहीं नहीं कई जगह कई जगह कम भी हुई है।
नहीं तो पचास परसेंट तो खैर सब जगह पचास साठ परसेंट के आसपास सब जगह वोटिंग हुई है।
और जहां पचास से साठ परसेंट ऊपर वोटिंग जा रही है, आप समझिए कि भाजपा वहां क्लियर निकाल रही है।
अच्छा, हाँ नहीं मैं ओवरऑल कह रहा हूं, ओवरऑल, हाँ
इस बार वोट का गणित बदला है, पिछली बार दो हज़ार चौदह में भी गणित बदला है। आप याद कीजिए दो हज़ार चौदह में दो चीज़ें क्लियर थी।
अच्छा, हम्म हम्म
एक अन्ना हजारे का आंदोलन था जो मोदी के पक्ष में जा रहा था और कांग्रेस के खिलाफ जा रहा था।
हम्म हम्म
दूसरे कांग्रेस का भ्रष्टाचार था और तीसरे एक अंतर्राष्ट्रीय इस्लामिक आतंकवाद था।
हम्म हम्म
गुजरात में निश्चित रूप से गुजरात दंगों में नरेंद्र मोदी का हाथ था।
और लोगों ने उसी नरेंद्र मोदी के दंगे में हाथ को प्लस पॉइंट माना और मान लिया कि सारी पार्टियां मुस्लिम तुष्टिकरण कर रही हैं, तो मुस्लिम तुष्टिकरण से अगर कोई एक बचा सकता है तो सिर्फ नरेंद्र मोदी बचा सकता है। इस एक मुद्दे पर नरेंद्र मोदी बिल्कुल छा गए और आज भी वही उनके पास एक मुद्दा है hindu musalman.
हम्म
लेकिन बहुत होशियारी से नरेंद्र मोदी या भाजपा ने hindu musalman अपनी ओर से नहीं किया। मायावती ने मूर्खता की, मैं मूर्खता शब्द ही इस्तेमाल करूंगा, अगर वो न बोली होती सहारनपुर की समस्या थी या जो भी समस्या थी ये चीज़ें ना आती।
हम्म हम्म
लेकिन मायावती के कहने न कहने से चीज़ें नहीं तय होती हैं, या किसी भी के चुप रहने से भी चीज़ें नहीं तय होती हैं।
हम्म
ये चीज़ें लोगों के दिमाग में hindu musalman पाकिस्तान है और hindu musalman Pakistan already air strike और सर्जिकल स्ट्राइक से चीज़ें चल रही हैं। आप देखिए कश्मीर में वोटिंग का एक दृश्य आज मैं देख के बिल्कुल आ, मस्त हो गया।
हम्म ठीक है। हाँ। हम्म
एक वहाँ काफ़ी भीड़ थी और एक आदमी नाच रहा था, आतंकवादियों के तमाम धमकियों के बावजूद वो नाच नाच के वोटिंग के लिए आया था।
हम्म हम्म
ये बहुत बड़ा बदलाव है और ये मोदी के पक्ष में जाता है। आप तय देख लीजिए, नहीं मैं, मैं मुझे बात पूरी करने दीजिए।
हम्म लेकिन वही वही की तस्वीर थी। हाँ ठीक है, हाँ हाँ संक्षेप में, हाँ।
मोदी के खिलाफ बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे पक्ष में बातें हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है पूरे देश में जम्मू कश्मीर को छोड़ दिए आतंकवाद साफ हो चुका है, कहीं आतंकवादी कोई घटना नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
रही बात पकौड़े बेचने की और इसकी उसकी, देखिए हम मनरेगा में अब सरकारी पैसा दे रहे हैं टैक्स का हमारे मनरेगा में, उससे बेहतर है लोग पकौड़ा बेच लें।
हम्म ठीक है, हाँ। हम्म हम्म
और तमाम सारी चीज़ें हुई हैं, सड़कों वड़कों का जाल बिछा है, इसमें कोई दो राय नहीं।
ठीक है, हाँ।
हाँ, मोदी बेरोजगारी के मसले पर पीटे हैं, तमाम और चीज़ों पर, लेकिन मोदी के खाते में बहुत सारी प्लस चीज़ें हैं।
तो हाँ अभिषेक अभिषेक चौहान, बहुत देर से आप, बहुत देर से, हाँ हाँ हाँ
और अगर ये गठबंधन महागठबंधन होता सचमुच, ये ममता कांग्रेस और ये मायावती अखिलेश साहब के सब इकट्ठे हो गए होते, दिल्ली में आप और कांग्रेस नहीं इकट्ठी हो पाई।
हाँ हाँ हाँ
अभी आज जाके फैसला हुआ कि साहब हम नहीं मिलेंगे, इसलिए कि दिल्ली में तो समझौता करने को तैयार थे वो आपके साथ, लेकिन वो हरियाणा में पंजाब में नहीं जाना चाहते थे।
हाँ हाँ ठीक है, मतलब
तो इतने सारे मनमुटाव, इतने इनके पास मछली तो है गठबंधन के पास, जो विपक्ष के पास, मछली की आंख नहीं देख पा रहे, इसीलिए मारे जा रहे हैं।
हम्म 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 ठीक है।
और ये चुनाव मैं फिर दोहरा रहा हूँ, एक तरफा है और मोदी के पक्ष में है।
अभिषेक अभिषेक चौहान, हाँ बहुत देर से आप, हाँ
जी, मैं दयानंद जी की दयानंद जी ने जहाँ बात खत्म करी मैं वहीं से शुरू करूंगा कि सिर्फ मछली है, लेकिन अब चलिए, ये तो राजनीतिक शुचिता है।
हाँ
मैं आपको बताऊं, राजनीति में और लोकतंत्र में, खासकर भारतीय लोकतंत्र में, कुछ भी पूर्ण विराम नहीं होता है। जो कुछ
एक चीज मैं और जरा जोड़ दूं प्लीज,
हाँ
जो कुछ भी है, सर सुनिए सर सुनिए
एक लाइन में मैं एक चीज जोड़ दूं,
हाँ
सुनिए, आपका टर्म आएगा सर, अभी लीजिएगा, अभी
ए, एक चीज, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन,
हाँ
लीजिएगा,
एक लाइन,
ठीक है, एक बार बोल
अभी
एक लाइन,
लेने दीजिए, एक लाइन,
लीजिएगा सर, अभी लीजिएगा,
एक लाइन, एक लाइन।
एक लाइन, हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ
अरे सर अभी लीजिएगा।
अटल बिहारी वाजपेयी की जो बात हो रही थी, अटल बिहारी वाजपेयी के समय में सुचिता की राजनीति थी, क्षमा कीजिए मोदी के समय में अब सुचिता की राजनीति नहीं है, जोड़ तोड़ और जुगाड़ की राजनीति है, एन केन प्रकार पा
हाँ हम्म ठीक है, हाँ
चलिए
लेने की राजनीति है।
हाँ
देखिए, कुछ भी पूर्ण विराम नहीं है, सब कुछ अल्प विराम है।
हम्म
दूसरे विपक्षियों ने क्या कहा ये तो सब कुछ हर मीडिया से लेके हर आदमी इस बात को नोटिस करता है, करना भी चाहिए, क्योंकि राजनीति में गरिमा कतई नहीं करनी चाहिए।
हम्म हम्म
लेकिन अगर एक प्रदेश का मुख्यमंत्री कुकर्मी, ठगबंधन, सांप, छछुंदर, नेवला क्या क्या नहीं कहते हैं।
हम्म
हालांकि अभी उपाध्याय जी ने कहा था हम पर कि हम सिर्फ चौधरी चरण साहब की लीगेसी से हैं, इसलिए हमारे नेता आदरणीय जयंत चौधरी जी ने साठ से ज्यादा सम्मेलन भाईचारे के किए दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह तक।
हम्म हाँ,
इसी के दम पर जो ये भाईचारे के सम्मेलन थे, हम छात्र सभा और युवा रालोद के कार्यकर्ता साथ में थे।
समरसता संवाद, हाँ। हम्म
अगर मीडिया के लोग वहां होंगे तो मैं मैं अपने फेसबुक क्लिप्स आपको दूंगा, हम लोग वहां थे, तभी हम लोगों ने कैराना और नूरपुर जीता।
हाँ। हम्म
अदरवाइज जो कैराना के समीकरण थे बाबू हुकुम सिंह जी के, वो उनको तोड़ पाना, अरे ये छत्तीस जातियों का नहीं किसानों का समागम था, तब हम लोग चुनाव जीते।
हम्म हम्म हम्म
अब जब किसान एक मंच पर आ गया, राष्ट्रीय लोकदल, मैं मानता हूं कि संख्या में हम भले कम है, लेकिन हम सिर्फ जाट की राजनीति नहीं करते हैं।
हम्म
हमारे नेता ने इस बात का खंडन किया।
हम्म
भाई पकौड़ा वो बेचे ना जो बेचना चाहता हूं।
हम्म
मैं चाहता हूं भाजपा, भारतीय जनता पार्टी की कितने स्थापित नेताओं के बच्चे पकौड़ा बेचेंगे? एम बी ए करने के बाद, बी टेक करने के बाद कौन पकौड़ा बेचेगा?
हम्म हम्म
और जो बेचेगा, जो बिचवाएगा, इक्कीस तोप की सलामी है उसको।
हम्म
अरे देश कहां आ गया?
हम्म
बानवे परसेंट लेडीज इस देश में और तिरासी परसेंट जेंट्स, इनकी आमद सात हजार रुपए से कम है प्रति व्यक्ति आय में।
हम्म हम्म हम्म
आप सोचिए क्या जीवन शैली हम देने जा रहे हैं।
हम्म
हम बात तो करते हैं भाई, जब देश देश के लोगों को बनाएंगे तभी तो देश बनेगा।
हम्म
उदारीकरण के नाम पर महज चंद उद्योगपतियों का लाखों करोड़ों का कर्ज माफ कर देने से काम नहीं चलेगा। मेक इन इंडिया में बताइए कितने उद्योग लगे, कितने कुटीर उद्योगों को कितने नए उद्यमी तैयार किए, ताकि दो उद्योगपतियों से अगर किसी एक को डेंट मिल जाए तो वो नए उद्योगपति खड़े हो सके।
हाँ। हम्म हम्म
हमने कितने नए उद्योगपति तैयार किए, कितने उद्यमी तैयार किए? सिर्फ सवाल विपक्ष विपक्ष का काम सवाल पूछना है, आपका काम जवाब देना है।
हम्म
आप जवाब ना देकर आप कह रहे हैं पाकिस्तान चले जाओ।
ठीक है, हाँ।
वो गिरिराज सिंह बिहार वाला, वो बिहार वाला वो कह रहा है कि जो मोदी को वोट नहीं देगा वो
हम्म हम्म हम्म
भाषा शैली अपनी सुधारिए,
पाकिस्तान चला जाए। अमित अमित शाह अमित शाह कह रहे हैं
हम्म हम्म
भाषा शैली सुधारिए,
अमित शाह कह
हम्म
वाला वाला मत करिए।
रहे हैं कि दो, दो हज़ार पचास तक भाजपा राज करेगी।
हम्म हम्म
लोकतांत्रिक देश में यह होगा। वो साक्षी महाराज कह रहे हैं कि दो हज़ार उन्नीस के बाद अगर मोदी जीते तो इस देश में लोकतंत्र में चुनाव ही नहीं होगा।
हम्म
आप ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये इनके एम पी एम एल एस कह रहे हैं। तो आप सोचिए अगर विपक्ष यूनाइटेड है और हमारे पास अगर विजन नहीं है तो हमने ये कैसे कह दिया कि हर हाथ को काम, किसानों को कर्ज माफी की जरूरत ही छोड़ दीजिए, हर हाथ को काम दे दीजिए।
हम्म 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 हम्म
मनरेगा को जो लोग चैलेंज कर रहे थे उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में मनरेगा से बड़ी स्कीम लाने का काम किया।
हम्म
आप सिर्फ विपक्ष को कोसेंगे कि आप ये भी बताएंगे कि हमने
लेकिन आप तो सुपर, हाँ नहीं जो, लेकिन जो जो हाँ, लेकिन लेकिन कांग्रेस, हम्म
हमने इन पांच सालों में किया क्या? ये ना बताइए कि सत्तर साल में कांग्रेस ने क्या नहीं करने दिया। आपने कहा था मुझे साठ महीने दीजिए, दे दिए।
हम्म हम्म
now next what, अब आप क्या करेंगे?
हम्म और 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 पांच साल और दे दीजिए।
भीख में भीख में दे दिए थे,
पांच साल और दे दीजिए।
<laughs> पांच
मतलब आप
मैंने भीख
साल और,
सोचिए ना कि
नहीं, वो करते
जैसे
में दे दिए थे,
करते इनको साठ
सिर्फ विपक्ष को कोसेंगे।
जैसे साठ महीने और दिए,
साल देने पड़ेंगे, वो
मैंने भीख में दिए थे क्या?
साठ महीने दे दिए, साठ महीने और मांग
करते करते इनको साठ साल देने पड़ेंगे,
नहीं
लेंगे, उसमें क्या है?
आपने
नहीं, भीख में दिए
इसीलिए
ये यही तो
प्रॉमिस क्या
क्या
थे क्या?
किए थे
मांग रहे हैं वो, यही
पचास साल की बात कहिए।
आपने, प्रॉमिस क्या किए थे, उनको डिलीवर क्या किया?
तो।
नहीं नहीं, भीख में दिए थे
उन्होंने ईयर बताया
ठीक है,
पांच साल,
तो है, विकासशील से विकसित
हाँ प्रियंका गुप्ता, हाँ
भीख में दिए थे क्या?
देश हम बनाएंगे, वो शायद पैंतालीस में बना पाएंगे हम।
अच्छा, एक चीज ये
ये बात ये
तो क्या
अच्छा,
बताइए,
कांग्रेस
बात जिसने कही थी
हाँ
को भीख में मिले थे क्या?
उससे कहिए, भीख में दिए थे या
बेरोजगार की बात कर रहे हैं, अर्थ
इससे पहले जो सरकार पचपन
ये दिए।
अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं।
साल चलाए उनको क्या भीख में मिले थे क्या?
हाँ
नहीं नहीं, ये बताइए
बिल्कुल नहीं, सभी चुनाव जीत के आते हैं।
ये पुराने पुराने लोगों के पुरुषार्थ पर पानी फेरते हैं।
अर्थव्यवस्था की ये
इन्हीं के अटल बिहारी जी सर जी
हाँ
नहीं, आप वही बता रहा हूं कि थोड़ा सा निर्भीक और
ने ये शब्द कहे थे संसद के अंदर में। आज मोदी जी पूछिए, लगता है कि दो हज़ार चौदह में ही भारत आजाद हुआ है और सूर्य से लेकर चंद्रमा तक की सारी
पारदर्शी रहिए।
अटल जी
क्यों देश की
मोदी जी
सुचिता की राजनीति जानते
जी डी पी
स्थापित कर रहे हैं।
थे।
बढ़ती है तो क्या रोजगार नहीं बढ़ता है?
जैसे लगता है डी आर डी ए इन्होंने
अच्छा एक बात बताइए,
अर्थव्यवस्था नहीं
बनाया है, एम्स
अच्छा एक बात,
बढ़ती है?
इन्होंने बनाया है, आई जी एम
ग्यारह से छठे नंबर
एक सवाल,
इन्होंने बनाया है,
पे अर्थव्यवस्था
एक सवाल भारतीय जनता पार्टी
सारी देश के अंदर संस्था इन्होंने
आई तो क्या
के प्रवक्ता से।
खोल दी है, जितने
देश बढ़ा नहीं?
सर
पुल बने हुए इन्होंने बनाए
महंगाई
एक सर
हैं, जितने
तेरह प्रतिशत से
सर एक
नदियों पे उद्गम बने हुए
ठीक है, वो
पहुंच गई
हैं
एकदम अलग डिबेट है, अब
तो क्या ये मुद्दा
सर एक
रहने
नहीं
या बिजली के
दीजिए,
सवाल, एक
होता?
उसमें
सवाल
उद्गम लगे हुए हैं, वो बिजली ये
उसमें जाएंगे तो फिर बहुत
सर, एक सवाल
बना रहे हैं।
वो वो
एक यूनिट बिजली नहीं बता
सर प्लीज,
लंबी।
पाएंगे कि उत्तर प्रदेश में जब से इनकी सरकार बनी है कहां पर ज्यादा पैदा हो
sir please एक सवाल ले लीजिए sir, sir
ठीक है
रही है।
with due respect एक सवाल ले
आप गांव में
ठीक है
लीजिए सर प्लीज।
जाइए, हम कह रहे हैं स्टूडियो में
ठीक है ठीक
खाली गांव में जाइए, यहाँ
चौका चौक चौराहों में
है ठीक है
जाइए, अरे आपकी
जाइए,
सर मैं रिक्वेस्ट कर
केंद्र सरकार
ठीक ठीक ठीक
गांव
रहा हूं, एक
ठीक,
में
सवाल ले
रहेगी, प्रदेश
जाकर
लीजिए मेरा
एक एक
को बिजली नहीं दीजिएगा
देखिए।
करके बोलेंगे ना,
तो कोई क्या करेगा?
जन
एक एक करके बोलेंगे।
सर, विद ड्यू रिस्पेक्ट एक सवाल ले लीजिए मेरा sir please, with due respect.
कपिश कपिश हाँ श्रीवास्तव, एक एक करके बोलेंगे। हाँ हाँ अब पूछ लीजिए।
Bharatiya Janata पार्टी के प्रवक्ता बताते हैं कि दो हज़ार चौदह के बाद उन्होंने इस देश में कितने एम्स बना दिए, कितने आई I Ts बना दिए।
हाँ हाँ हम्म
बिल्कुल बिल्कुल जी बता रहे हैं जी
पी जी आई में आज तक पी जी आई में आज तक किडनी ट्रांसप्लांट की तीन साल की डेट मिल रही है।
हम्म
जी
आप बताइए, स्वास्थ्य में हम इतने पीछे हैं, शिक्षा में हमारी धज्जी उड़ी पड़ी है।
हम्म
स्वास्थ्य हम बोलेंगे
अरे जियो यूनिवर्सिटी जो सिर्फ लिखित में है, उसको विश्व की,
ठीक है, हाँ बता लेने दीजिए इनको अब। हाँ
जी
उसको भारत की दस
बताइए बताइए,
जी जो
सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी का मानक मिल गया।
चंद्रमोहन चौबे। हाँ
बिल्कुल बिल्कुल आपको बता रहे हैं,
आप क्वालिटी एजुकेशन के नाम पे आपका बजट
ठीक है,
हाँ सुन लीजिए
क्या रहा? आपके आपके मानव संसाधन
संक्षेप में बताइए, समय कम है, एक दो सवाल और हैं। ठीक है,
जी जी।
मंत्री,
हाँ ठीक है।
अब अब रुक जाइए, आरोप लगा रहे तो सुनिए ना,
आपके मानव, रुके तो पूछिए, आपके मानव सं...
अभिषेक चौहान, सवाल छोटे होने चाहिए, सवाल छोटे होने चाहिए।
सुनिए। अब अब सुनिए, आप आप ये बताइए, आप आपने एम्स की बात की, पता नहीं है किस दुनिया में रहते हैं।
हाँ हाँ हम्म
दो हज़ार चौदह से पहले मात्र छह एम्स थे, आज बाईस हो गए हैं। ये कहां रह रहे हैं?
हम्म हम्म
ये कहां रह रहे हैं?
अरे भाई तो छह के
कहाँ बनाए,
ये जन प्रधानमंत्री
बाद वाले कहां कहां बनाए जरा बता दीजिए,
कहाँ बनाए
जन
कहां
बता दीजिए।
कहां
योजना के तहत
बताइए,
कहां बना दिए जरा बता दीजिए।
सत्तर प्रतिशत कम दवाएं
पेपरों पे हैं, सारे पेपरों पे
अरे आप
मिल रही है,
कहां
बताइए ना कहां
हैं।
बने, कितने
कहां बना दिए, झूठ का आंकड़ा फेंक कर
महिलाओं को
उद्घाटन हुआ?
रहे हैं।
छह हजार
जैसे जैसे
शिलान्यास कर करके छोड़े हुए हैं।
रुपए मिल रहे हैं
मोदी जी फेंकते हैं वैसे ये
अरे वो कहां
गर्भावस्था
फेंक रहे हैं भाई
बने बताइए ना, किन
के दौरान। साढ़े
बताइए।
राज्यों में
चार महीने से अधिक
बने,
छह एम्स की जगह आप
महिलाओं
बनारस
किन राज्यों में
को,
में तो
चौबीस एम्स के नाम
बने?
दोबारा
सरकारी महिलाओं
बता दीजिए चलिए,
अरे
शिलान्यास कर दिया जाके।
को अवकाश मिल रहा है।
चिल्लाइए ना, कहां बने, राज्यों का नाम
आप
चलिए
बताइए।
बोलने नहीं दोगे तो हम चिल्लाएंगे नहीं।
दस एम्स का नाम बता दीजिए।
अरे राज्यों का
हम आप, आपकी
बोलने की
नाम बताइए
यहाँ पे,
जरूरत
अरे दस एम्स बता
हम यहाँ के
होती है।
दीजिए कहां दे दिया आपने,
भाषण आपका सुनने आए हैं क्या कि हम
अरे भाषण
दस एम्स बता
अपनी योजनाएं
सुनने नहीं आए,
दीजिए कहां दे दिया आपने।
बताएंगे?
आपसे अच्छा हम दे लेते हैं,
हाँ ठीक है ठीक है, हाँ एक एक करके,
आप हम बोले हो सब, हम आपके भाषण
आपसे अच्छा हम दे लेते हैं,
हवा
सुनने
आप
एक एक करके बोलेंगे।
नहीं आए हैं।
में सारे एम्स बना रहे हैं,
भाषण हम
आप नाम
आई I T बना
हम
बताइए कहां बनाए,
रहे हैं, हवा में
आपके नेताओं का भाषण सुन रहे हैं।
एक मिनट, एक एक
डी आर डी ओ बना
प्रदेश में कहां
करके
रहे हैं।
बनाए?
आप,
एयरपोर्ट की
बात करेंगे, एक
आपके नेता
बात पहले कही थी ना,
एक करके बात
जो है,
एयरपोर्ट।
करें, एक एक करके बात करें।
बताइए, आप अपनी बिरादरी का अपमान करा रहे हैं,
हाँ
अरे अरे प्रदेश में कहां बनाए एम्स?
मंच में सबसे पीछे बैठ रहे हैं। बताइए, किसानों का अपमान करा रहे हैं, उस जाट बिरादरी का अपमान करा रहे हैं सबसे पीछे बैठकर।
बिरादरी की बातें ना करो, कहां बनाए, कौन से प्रदेश में एम्स बना?
अरे इस देश का क्या होगा?
ओफो, अब बिरादरी पर आ गए, किस
एक किसान
ठीक है ठीक है
प्रदेश में एम्स बना ये तो बता दो।
का पुत्र जो है, एक प्रधानमंत्री का पुत्र मंच पे
अरे ये बता
ये
ऐसे दबा कुचला
दो
बता ही नहीं पा रहे हैं कि कहां एम्स बना दिए।
रहता है। जाट स्वाभिमानी आदमी है, उसका अपमान कराते हैं आप लोग।
बड़ी आफत है, किस प्रदेश में है हम भी देख आएंगे, किस प्रदेश में है हम देख आएंगे,
आप बात कर रहे हो, अरे सत्ता के नाम पर
ठीक है ठीक
बताओ तो।
स्वाभिमान को भी भूल गए।
है, हाँ
अरे किस प्रदेश में बना है हम देख आएंगे, बताइए तो।
अरे भाई पाकिस्तान में बनाए और कहां बनाए, जहां बिरयानी खाने
आपको नहीं दिखेगा, आ,
अरे बता दो ना।
गए थे वहां बनाए, जहां
आपके आंखों पे पर्दा चढ़ा है तो नहीं दिखेगा।
अरे भाई
बिरयानी खाने
तेईस मई को दिखेगा।
आप नाम बता दो, हम मान लेंगे,
उतरे थे वही पाकिस्तान
तेईस मई दो
कहां बना,
में सारे एम्स बना दिए मोदी जी ने।
हज़ार उन्नीस को आपकी आंखों का पट्टी खुल जाएगा,
शिलान्यास किए तो हैं, बनारस में जाके दोबारा कहते रहो
आप
कतई चिंता मत
कहां
लोग कितने
करिए।
है,
मोबाइल वहां चलते हैं
नहीं दिख रहा ना?
शिलान्यास किया हुआ है।
पाकिस्तान में, सबकी
कहां
इसी प्रदेश
अमेठी में जाके
गिनती जो है इमरान
में
हॉटेल फैक्ट्री का दोबारा
खान मोदी जी को
बारह घंटे
श्रीलंका कैद कर दिया जाके।
बताते हैं।
बिजली आती थी, आज जो है चौबीस घंटे और देहात
कहाँ बना दिया?
हम्म ठीक
साइड में अठारह घंटे बिजली आ रही है।
पाकिस्तान में
है,
आपको नहीं दिखेगा और भगवान करे कि आपको ना दिखे, ऐसे ही रहिए।
कितने मोबाइल एक्टिवेट होते हैं, कहां कहां कितने चलते हैं, ये इमरान खान को नहीं पता होते हैं, वो भारत
पांच एयरपोर्ट प्राइवेट
तेईस
के
हाथों में बेच
मई को दिख जाएगा,
प्रधानमंत्री को पता होते हैं,
दिए, अब एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया नौकरी नहीं
तेईस मई को
इसलिए वो
देगी, अडानी
आपको कितना देश
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं।
और अंबानी नौकरी देंगे।
सशक्त हुआ है, तेईस मई को इस देश में कितना विकास हुआ
ये ठगा इन लोगों ने युवा को। अडानी अंबानी एयरपोर्ट
ठीक है,
है वो दिख जाएगा।
अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जगह नौकरी देंगे, ये काम किया इन्होंने।
ठीक है, एक मिनट विजय, अब बहुत बहुत समय नहीं है, closing closing comment closing comment लेंगे।
पांच एयरपोर्ट बेच डाले, लाल किला बेच डाला, सब
हाँ विजय उपाध्याय,
अरे शांत रहिए, शांत रहिए
प्राइवेट हाथों में दे दोगे।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
शांत आप रहिए, शासन में आप हैं, अनुशासन में आप
जी।
ठीक है
तेईस मई
रहिए,
ठीक है ठीक है ठीक है।
तेईस मई को आवाज बंद हो जाएगी।
आवाज हमारी बंद नहीं होगी।
दो हज़ार, वैसे जानकारी के लिए बता दूं कि दो हज़ार दो हज़ार तेरह तक, हाँ दो हज़ार दो हज़ार चौदह के बाद सिर्फ तीन एम्स जुड़े हैं, उसमें से मंगलागिरी, नागपुर और गोरखपुर की बात हो रही है।
लोहिया चंद्रशेखर को मानने वाले लोग हैं हम, आवाज नहीं बंद कर पाएंगे आप।
अभी सब अंडर डेवलपमेंट
सीखने दीजिए सर।
वो भी गोरखपुर गोरखपुर की अभी ओ पी डी की खाली नेत्र सर्जरी खुली हुई है, और ये भी एम्स नहीं है सर, इसमें बाईस अनुभाग नहीं होंगे।
है, है कहीं नहीं है, अभी बने नहीं है अंडर ये सारे, ये सब, हाँ ये सब ठीक है, और भी और भी बहुत सारे हैं एम्स के, हाँ नहीं
नहीं, एक एक, एक चीज मैं भी कहना चाहता हूँ रंजीत जी, ये बहुत अच्छी
ये सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है केवल,
नहीं वो ठीक है, मैं उस
बात है कि हम जब
नाम से एम्स का है।
अभी इतने इतने डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, वो ठीक है ठीक है, वो उतने डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, अभी हम उस पर बहस नहीं करें।
एम्स के मानक पे वो दो सौ बीस एकड़ की जगह एक सौ छह एकड़ में है।
एक एक छोटी सी बात
विजय विजय उपाध्याय संक्षेप में संक्षेप में क्लोजिंग कमेंट खत्म करिए।
ये देश की आंख में धूल है, इसलिए जा रहा है।
हाँ, पहले चुनाव, पहले दौर के मतदान से क्या सिग्नल निकल रहा है और इसके बाद क्या ट्रेंड चेंज होता हुआ दिख रहा है आपको?
देखिए, मुझे लगता है कि बहुत बड़ा चैलेंज है गठबंधन के लिए भी, कांग्रेस के लिए भी और बीजेपी के लिए भी, चूंकि वोट परसेंटेज हुआ ही नहीं और वोट परसेंटेज हम हम लोगों को उम्मीद थी कि पिछले से ज्यादा आगे जाएगा, लेकिन पिछले से नीचे अगर ठहरा हुआ है तो तो मुझे लगता है पिछले से आगे नहीं गया, चौदह से आगे नहीं जा पा रहा है।
हाँ, इसका मतलब कोई लहर नहीं है, लहर नहीं है। हाँ
अगर नीचे आया है तो निश्चित तौर पे ये सभी के लिए चिंता की बात है।
हाँ,
सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि हमारी डेमोक्रेसी में क्या लोगों का भरोसा कम हो रहा है कि पांच साल पहले ज्यादा वोट करते हैं, पांच साल बाद कम वोट करते हैं, और कौन लोग हैं जो वोट करने नहीं निकले?
अच्छा, हम्म, ये ये बड़ा सवाल है। हाँ हाँ,
क्या राजनीतिक दलों ने ठीक से कल्टीवेट नहीं किया?
हम्म
क्या मोदी को हराने वाले जमात ने कम मेहनत की या मोदी को जिताने वाली जमात ने कम मेहनत की? ये चिंता की बात है और मुझे लगता है अगले चरणों में इस बात का इनको ध्यान रखना होगा कि वोट ज्यादा हो, जीते कोई भी।
हम्म, हाँ हाँ, ठीक बात है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का इस चर्चा में भाग लेने के लिए। तो आंकड़े, अंतिम आंकड़े अभी आने बाकी हैं, लेकिन जिस तरीके से आंकड़े अभी आए हैं पहले दौर के वोटिंग के बाद, वो थोड़ी चिंता जरूर पैदा करते हैं कि इतनी मेहनत के बाद और तमाम अपील और कोशिशों के बावजूद चुनाव आयोग के वोटिंग का परसेंटेज क्यों कम हो रहा है और इसके मायने क्या है। ये तो पॉलिटिकल पार्टियों के लिए अलग अलग इसके मतलब हो सकते हैं, अलग अलग तरीके से लोग इसका विश्लेषण करेंगे और जब नतीजे आएंगे तो हो सकता है वो सारे विश्लेषण फिर बदल भी जाएं। लेकिन एक लोकतांत्रिक देश होने के नाते, एक लोकतंत्र होने के नाते इस बात को लेकर हमारी चिंता बहुत वाजिब है कि लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में वोट करने के लिए आखिर क्यों नहीं निकल रहे हैं। इस पर सोचना होगा, सभी पार्टियों को सोचना होगा, चुनाव आयोग को भी सोचना होगा। आज बहस में इतना ही। आप बने रहिए National Voice के साथ, जहां खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।